अलो दोस्तो हमारे youtube चैनल सक्सेस लाइफ में आप सबका स्वावत हैं दोस्तो आज में आप लोगों को बताने वाली हूं कि चूहा घड में हो तो क्या संकेट देते हैं सुब असंकेत देते हैं या असुब संकेत देते हैं या फिर कोई अन्होनी का संकेत देते हैं तो दोस्तों हमारे घर में कई ऐसे जीब जन्तु हैं जिन्हें पाला जाता हैं कुटा, बिल्ली, घोडे, गाय और बकडी इन में परमुक है इनके अलावा कुछ जन्तु ऐसे हैं जिने बिना पाले भी हम अपने घड़ों में अपना देरा जमा लेते हैं जैसे कि चिरिया कबूतर चुए और चुचुंदर चुहे और चुचुंदर के घर में आने को लेकर कई सारी माननेता है वास्तु सास्तर और जोतिश शास्तर के अनुसार घर में चुहे और चुचुंदर का होना इनसान को क्या संकेत देता है क्या इनका घर में रहना सुभ होता है या असुभ होता है इन सभी सबालों के जवाब आज की इस वीडियों में हम आपको देंगे तो वीडियों हमारा पुरी लाश्ट तक जरूर देखे ताकि आप समझ जाएं कि चुहों को घर में आना सुभ होता है या असुभ होता है तो चुह और चुचुंदर का चलिए बताते हैं कि चुहा और चुचुंदर जो होता है या असुभ होता है तो दोस्तों सबके घरों में आम तोड़ पर काले चुहें को देखने मिलते हैं अगर दो तीन चुहें हैं तो ये समाने बात है लेकिन अगर अचानक से अधिक संक्य मात्रा में चूहें दिखे तो यह बहुत बड़े नुकसान का संकेत हो सकता है इससे बचने के लिए तुरंत उपाई करना बेहत जरूरी है साथ ही अधिक मात्रा में काले चूहों का दिखना घर में निगेटिवीटी लेकर आता है जो आपके घर और पडिवार के सदस्यों के लिए हानिकारक होता है दोस्तों माननेता है माननेता के रुसर जिस घर में काले चुओं की संख्या अधिक हो जाती है वहां किसी वैदी के अच्छानक होने का अंदेशा रहता है यह भी मानना जाता है कि चुओं हमारे घर की 37 शामिर्दी को धीरे-धीरे कुतर कर रख जाते हैं यह भी मानना जाता है कि इस घर में काले रंग्यक्षा बहुत अधित तादान में दिन और रात भर घूमते रहते हो तो शमझार देखिए कि किन रोग या सुत्रु का आकर्मन होने वाला है कर वहां पर बैठते हूं वहां विमारिया भी छोड़ जाती तुफु कुषा कर आं चुहा नकार्तमक और ज्याली सक्तियों का पर्तिक माना जाता है जो की मजूद्गी से घर में मजूद लोगों की बुद्धी का भी बिनास होता है यह भी बड़ा ही अजीव है कि चुहों का घर में होना असुभ माना जाता है लेकिन चुचंदरे को चुचंदरे हैं तो वहा लक्षमी विर्धी विर्धी होती है दोस्तों को भहाने का तरीका भी हम आपको बताएंगे जो की बहुत यंदे दोस्तों को कुछ लोग मारने के लिए जहर या गरदन तोड़ने वाले फंडे का परियोग करते हैं चुहां मारने वाले वाले पिंजरे हाइवेयर की दुकान पर मिल जाते हैं लेकिन चुहां को मारने उसके सब को यह तुरंत नहटाया गया तो उसमें से बहुत ही बुरी द होता है जो कि मनुष्य के लिए भी हानिकारक होता है अन्युक्स के लिए आपको बहुत ही रखने होगी जिससे की आपके बच्चे भी सब चीजों से इंब बच्चे को विए इन चब सब चीजों से दूर रखना होगा दूसरा तरीका है को पिंचरी में पकरकर उन्हें हैं दूस्तों तीस्रा तरीका है आप उन्हें लोगों की मदद सकते हैं जो झूहे तो है जीमी जन्तू को भगाने का काम करते हैं वे अच्छे से साफ सफाई करके चले जाते दोस्तों और सबसे अच्छा तो घरेलु तरीका होता है जिससे कि आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा और आडाम से चुहत दुम दमागे भाग जाएगा तो उपड़ी यानि की घरेलु उपाय हम जो बता रहे हैं वह आपके घर में ही मिल जाएगी पीपरमेंट को जानते ह बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं पुदेनी की पति फूल को लेकर कूट ले और इसे चुहे के बिल के पास या आने वाली जगहों के पास रहे या गर से बगाने का सबसे अच्छा उपाई सावित होता है चुहों को घर से बगाने का सबसे असान तरीका है इंसानों के बाल क्योंकि इससे दूर रहते हैं द्रासल इसको निगलने से उनकी मौत हो जाती है इसलिए इसके नजदीक आने से भी यह काफी डरते हैं आप उसके यानि बिल के पास अपने बाल जो जारते हैं कंगी में जो बच जाते हैं वो बिल के पास आप रख सकते हैं उसे देखकर वो भाग जाएगा बहुत ही आज के लिए बस इतना ही दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिएगा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा चैनल को सब्सक्र के लिए गुडबाय और थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो